दोस्तों, आज मेरी मम्मी मूंगफली की ऐसी मिठाई बनाने वाली हैं जो कि इतनी ज़्यादा पावरफुल, इतनी पौष्टिक होती है छोटे बच्चे, जवान लोगों के लिए, बुज़ुर्गों के लिए, शरीर में ताकत को बढ़ाती है और जोड़ों में, घुटनों में दर्द रहता है, उनके लिए बहुत अच्छी होती है। इसको बनाना इतना आसान है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आधा किलो यहाँ पे हमने मूंगफली ली है। मूंगफली में आप देख सकते हैं मेरी मम्मी ना मूंगफली में जो खराब दाने होते हैं उनको निकाल रही हैं। तो आपको आधा किलो मूंगफली ले लेनी है सूखे वाली, आप चाहें तो भुनी हुई मूंगफली भी ले सकते हैं, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखें, नमकीन नहीं होनी चाहिए, नमक वाली नहीं होनी चाहिए। तो आपको जैसे ही मेरी मम्मी दाने निकाल रहे हैं ना मूंगफली के ख़राब वाले, ये आपको निकाल लेना है, क्योंकि अगर आप ये नहीं निकालेंगे तो मिठाई ख़राब हो जाती है। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं, फिर नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। तो ये दोस्तों आप देख सकते हैं मूंगफली के दाने एकदम साफ हो चुके हैं। अच्छे से मैं आपको दिखा देता हूँ, एकदम अच्छे वाले दाने हैं। तो इस तरह से आपको दाने ले लेने हैं। चलिए नेक्स्ट स्टेप प्रोसेस की तरफ बढ़ते हैं। दस मिनट लगते हैं ये पूरी मिठाई बनाने।
तो आप
देख सकते हैं मेरी मम्मी मूंगफली को यहाँ पे प्लेट में डाल रही हैं भूनने के लिए। तो आपको एक तवा ले लेना है, उसको एकदम धीमी आंच पे, बहुत कम आंच रखनी है, क्योंकि दोस्तों अगर आप तेज आंच रखेंगे ना तो ये मूंगफली आपकी जल जाएगी। तो आपको बिल्कुल भी वैसा नहीं करना है, इसको एकदम धीमी आंच पे रखना है और दो से तीन मिनट तक इसको दोस्तों आपको पकाते रहना है ताकि इसमें लाइट ब्राउन कलर आ जाए, डार्क ब्राउन नहीं होना चाहिए। अगर दोस्तों आपका डार्क ब्राउन हो जाएगा तो ये मूंगफली आपकी ज़्यादा जल जाएगी, फिर टेस्ट बहुत ही खराब आएगा। तो आपको धीमी आंच पे आप देख सकते हैं मेरी मम्मा किस तरह से भून रहे हैं, आपको भी ऐसे ही धीरे धीरे करके भून लेना है।
दोस्तों आप
आप देख सकते हैं कि मेरी मम्मी ने इनको भून लिया। अब आपको इसको छिलका उतार लेना है, इतनी भूननी चाहिए, ज़्यादा नहीं भूनना। ये देखो मम्मी कैसे इसको दबा रहे हैं और आराम से छिलका इसका उतर रहा है, क्योंकि हमें मूंगफली का छिलका उतारना है। अब वो कैसे उतारना है, पहले इसको थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं, फिर आपको मैं बताता हूँ कि मम्मी आगे इसका छिलका कैसे उतारेंगी। और दो से तीन चीजें लगती हैं इसको बनाने में। दोस्तों देख सकते हैं कि मेरी मम्मी इसको उठा के अब एक ठंडा करने के लिए ना प्लेट में डाल रही हैं।
दोस्तों आप
तीन से चार मिनट आपको इसको ठंडा कर लेना है। उसके बाद में जैसे आप देखेंगे स्क्रीन में, वैसे आपको इसको मसल के हाथों से आपको इसके छिलके उतार लेने हैं। तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं हाथों से आपको मसल मसल के, अब मेरे मम्मी पापा दोनों एक साथ कर रहे हैं ताकि टाइम कम लगे। तो इसको ऐसे हाथों से मसल के आपको इसके छिलके उतार लेने हैं। बहुत आसानी से उतरते हैं और उतारने मज़ा भी आता है। ये देखिए दोस्तों कैसे इसके छिलके उतर रहे हैं। वैसे आपको उतार लेना है, ये देखो मम्मी भी उतार रहे हैं। वैसे आप इसको दो तीन मिनट में छिलके उतार लेंगे और अच्छे से रगड़ें इसको, बहुत आराम से उतर जाते हैं भूनने के बाद। और वीडियो को लाइक कर दें, हमारा मोटिवेशन अप होता है, हमारा इंस्पिरेशन बढ़ता है। इतनी मेहनत से आपके लिए वीडियोस बनाते हैं तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें।
और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाने के बाद ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि इसी तरह की वीडियोस आप डेली अपने मोबाइल में देख सकें। एकदम फ्री है सब्सक्राइब देख सकते हैं मूंगफली के छिलके उतर गए हैं।
दोस्तों आप
आपको इस तरह से करना है, ऐसे ऐसे ढीले ढीले हाथों से आप इसको घुमाएँगे ना मूंगफली को तो छिलके नीचे रह जाएँगे। इस तरह से आपको ये ढक्कन में डालते जाना है मूंगफली। आपको फूक मारने की, फैन के नीचे रखने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, घर में गंद पड़ सकता है, तो इसलिए हाथों से ऐसे करें। देखिए कितनी आसानी से मूंगफली साफ हो जाती है, छिलके नीचे हो जाते हैं, आराम से निकल जाते हैं और जो गंद है वो नीचे रह जाता है। तो आपको ऐसे कर लेना है, पूरे मूंगफली निकाल लेनी है सफेद, उसी की हम मिठाई बनाएँगे।
तो दोस्तों आप
देख सकते हैं छिलका मेरी मम्मी ने निकाल लिया, आपको भी ऐसे निकाल लेना है। सूखे छिलके अलग हो चुके हैं। अब आपको मिक्सर, ये जो जार होता है इसके बीच में आपको डाल देना है। सूखा हुआ जार होना चाहिए, गीला बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और आपको ये पूरा ऐसे करके इसके बीच में डाल देना है। तो चलिए पूरा डाल लेते हैं। उसके बाद में दोस्तों जैसे आप इसको पीसेंगे ना, पीसते टाइम आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि इसको बहुत तेजी से बहुत समय तक नहीं पीसना है, वरना ये तेल छोड़ देगा। आपको धीरे धीरे करके एक एक सेकंड रोक रोक करके बहुत कम पीसना है इसको, ताकि ये पिस भी जाए और इसका तेल ना निकले, तो ज्यादा देर तक ना पीसें। तो चलिए इसको पीस लेते हैं।
दोस्तों आप ये
देख सकते हैं मेरी मम्मी ने पीस लिया है। इसको ज्यादा ना पीसें, टेक्सचर देखो मोटा मोटा है। पहले इसको छान लेंगे इस छन्नी में, और, और जो मोटा मोटा बचेगा ना उसको फिर से एक बार एक सेकंड के लिए पीस पीस के फिर से छानते रहेंगे। एक बार में कभी ना पीसें, वरना ये तेल छोड़ देगी। अभी आप देख सकते हैं ये बिल्कुल एक साथ चिपका नहीं है, ऐसे आप देख सकते हैं। तो चलिए इसको छान लेते हैं धीरे धीरे। दोस्तों ऐसे आपको धीरे धीरे करके छानते रहना है। दोस्तों आप देख सकते हैं ये आपको जो ऊपर मोटा मोटा रह जाएगा ना उसको आप अलग से ऐसे निकाल लेंगे और इसको एक बार फिर से ग्राइंड करके आप फिर से पीसेंगे ऐसे। तो चलिए पूरा आटा इसी तरह से पीस लेते हैं मूंगफली को। ये देखिए कितना अच्छा बन गया, पूरे आटे की तरह, पता ही नहीं चल रहा है। चलिए सारा पीस लेते हैं।
दोस्तों आप
देख सकते हैं पूरा आटा मूंगफली का हमने अच्छे से ये पतला पतला छीन लिया। ध्यान रखें मोटा आटा आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है, वरना आपकी जो मिठाई है ना उसमें बहुत ज़्यादा आपका मोटा मोटा दाने जैसे दार मिठाई बनेगी। तो आपको ऐसे ये आटा एकदम बारीक पीस के अगला नेक्स्ट स्टेप में इसी बाउल में आपको दोस्तों डाल लेना है तीन से चार इलायची के दाने कूट के। ये आप देख सकते हैं कूट के हमने इलायची के दाने इसके बीच में डाल दिए हैं। और साथ में दोस्तों आपको इसके बीच में दो बड़े कप मिल्क का जो पाउडर होता है, नेस्ले का, एवरीडे का, पतंजलि का, किसी का भी आप ले सकते हैं, दो से तीन कप डाल सकते हैं, आपको इसको बीच में डाल लेना है। तो आप ये देख सकते हैं तीन कप डाल दिया है इसके बीच में। अच्छे से पूरे मिक्सचर को आपको मिक्स कर लेना है।
दोस्तों, आप देख सकते हैं ये अच्छे से मिक्स कर लिया। अब आपको नेक्स्ट प्रोसेस में चलिए, आइए इसको भून लेते हैं, गर्म कर लेते हैं। तो आपको यहाँ पे पैन ले लेना है। पैन के बीच में दोस्तों, अगर आपने ये दो कप ये पूरा आपका पाउडर है ना आटे का, मूंगफली का तो एक कप आपको चीनी डाल लेनी है। आप ये देख सकते हैं, मम्मी ने एक कप चीनी डाल दी है। अब इसी के बीच में दोस्तों आपको पानी डालना है। कितनी मात्रा में, आइए जानते हैं। एक कप अगर आपने चीनी ली है तो आधे कप के हिसाब से आपको पानी डाल देना है। आप देख सकते हैं मम्मी किस तरह से डाल रही हैं। और आधे कप पानी डालने के बाद धीमी आँच पे गैस को ऑन करके आपको इसको धीरे धीरे हिलाना है। दोस्तों, आपको चीनी को अच्छे से तब तक हिलाते रहना है धीमी आँच पे जब तक ये पूरी तरह से घुल नहीं जाती है। धीमी आँच पे पकाएँ ताकि आपकी ये जलनी नहीं चाहिए चाशनी। एक से दो मिनट तक आपको हिलाते रहना है इसी से ताकि अच्छे से चीनी घुल जाए। आप ये देख सकते हैं एक तार की चाशनी यहाँ पे मेरी मम्मी ने धीमी आँच पे तीन से चार मिनट तक पका ली है। आपको अभी दिखाएँगे मेरी मम्मी कि चाशनी कितनी पतली रखनी है। ये देखिए, उंगली में लगा के जो आपकी चाशनी है वो एक तार की ही होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा चिपचिपी भी नहीं होनी चाहिए। तो चलिए अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, वो जो आपने आटा बनाया था इसका मिक्सचर आपको धीरे धीरे करके इसके बीच में डाल देना है। तो चलिए डाल लेते हैं धीरे धीरे करके। आप ये देख सकते हैं स्लोली स्लोली मेरी मम्मी ये मिक्सचर इसके बीच में डालेंगे, पूरा एक बार में ना डालें। ऐसे ही आपको धीरे धीरे करके पूरा मिक्सचर डाल देना है इसके बीच में और हिलाते रहना है नीचे से। तो चलिए अब पूरा मिक्सचर डाल लेते हैं इसके बीच में और साथ में हिलाते रहें। जो भी आपका मिक्सचर है हाथ से आपका जितना भी लगा है कटोरी में डाल के आपको इसको हिलाते रहना है और बीच में रुकना नहीं है दोस्तों, वरना ना इसके लम्प्स बन जाएँगे मोटे मोटे गोल गोल। ऐसे धीरे धीरे इसको हिलाते रहें। आप देख सकते हैं दोस्तों, एकदम ये बिल्कुल भी इसमें लम्प्स नहीं बन रहे हैं। इसी तरह से आपको करते रहना है, रुकना नहीं है, ये बहुत अच्छे से हो जाता है। इसी तरह से आपको घुमाते रहना है और धीमी आंच पे रखें।
दोस्तों आप एकदम।
देख सकते हैं तब तक आपको इसको हिलाते रहना है जब तक आप इसको निकाल के इस तरह का ये गोला हार्ड हार्ड जैसा बनना शुरू हो जाए। ज़्यादा भी हार्ड नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए, बस मिठाई बन जाए हमारी, वैसा ना शेप आ जाए, वैसे आपको कर लेना है इसको। तो देख सकते हैं मम्मी ने यहाँ पे इसका गोला बना दिया है। अब तो गैस को हमने बंद कर लिया है। अब चलिए इसको थोड़ा सा ठंडा करने के लिए मिठाई को हमारी जो बन रही है इसको रख देते हैं एक से दो से तीन मिनट।
तो आप ये के लिए।
देख सकते हैं कि पूरा आटा हमने प्लेट में निकाल लिया। अब इसके बीच में ना मम्मी यहाँ पे घी डालेंगी ताकि वो चिपके ना बहुत। थोड़ा सा कम घी डाल सकते हैं आप, जितना चाहें, नहीं भी डालेंगे तो भी चलता है अगर नॉन स्टिक आपका रहता है ये। तो आपको थोड़ा सा घी डाल के इसको मिक्स कर लेना है और हाथों में घी लगा लेना है। हाथों में अगर आप घी लगाते हैं तो मिक्स बहुत अच्छे से होगा ये। तो इसी तरह से देखिए जैसे मम्मी मिक्स कर रहे हैं ना, आपको ऐसे धीरे धीरे करके, थोड़ा सा टाइम लगेगा, एक से दो मिनट आपको अच्छे से मिक्स कर लेना दोस्तों देख सकते हैं मम्मी ने अच्छे से मसल के इसको एकदम चिकना जैसा आटे जैसा बना दिया। अब हाथ में आपको घी लगा लेना है और घी लगाने के बाद में इसको और अच्छे से थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेना है दोस्तों। और पूरा आटा बन जाना चाहिए, जैसे आटा गूंद जाता है ना पूरा आटे की तरह इसको ऐसे करके, जैसे देखिए आप वीडियो में ऐसे गूंद लेना है इसको कम से कम एक मिनट तक। पूरा ठंडा नहीं होना चाहिए, थोड़ा थोड़ा गर्म ही रहना चाहिए। पूरा ठंडा करके गूंदेंगे तो ये बहुत हार्ड हो जाएगा, तो थोड़ा थोड़ा गर्म रहना चाहिए। गरम गरम में ही थोड़े थोड़े आपको ऐसे हाथ से करते रहना है। दोस्तों देखिए आटा गूंद दिया, अब नीचे से आपको अच्छे से साफ करके अब बेलन लेकर के आना है और नीचे ये रख के इसको थोड़ा सा बेल लेना है अच्छे से, जैसे हम रोटी बनाते हैं ना, लेकिन रेक्टेंगल शेप में इसको बेल लेना है। दोस्तों बेलन को भी आपको घी लगा लेना है थोड़ा सा, ताकि वो जब आप इसको बेलेंगे तो चिपके नहीं वो। आप इस तरह से इसको घी लगा लें थोड़ा सा बेलन को और उसके बाद में बेल लें इसको। देखिए जैसे मेरी मम्मी बेल रही हैं, ऐसे करके इसको ज़्यादा पतला अगर आप काजू कतली जैसा करना चाहते हैं तो काजू कतली जैसा भी रख सकते हैं इसको, और थोड़ा सा मोटा बर्फ़ी जैसा करना चाहते हैं तो बर्फ़ी जैसा भी रख सकते हैं। अपने हिसाब से आपको अपनी जो इसकी मोटाई है वो रख लेनी है। दोस्तों आप देख सकते हैं पूरा एकदम आटे की रोटी जैसा बेल लिया है। इसकी विड्थ भी आप देख सकते हैं, ज़्यादा बर्फ़ी जैसी रखी है हमने। तो अब इसको ना साइड साइड से आपको रेक्टेंगल शेप दे देनी है, हाथों की मदद से देनी है, कोई भी आपको कट करने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरह से आप शेप दे देंगे इसको हाथों से, ताकि कुछ भी जो आपका पार्ट है ना वो वेस्ट ना जाए। बहुत आसानी से आप इसको शेप दे सकते हैं। तो ऐसे आपको दे देनी है रेक्टेंगल वाली।
दोस्तों आप देख शेप।
सकते हैं ये एकदम हमने रेक्टेंगल शेप में इसको अच्छे से हाथों की मदद से कर लिया है, जो हमने ये डो बनाया है। अब इसको ना पाँच से दस मिनट ठंडा होने देंगे। ज़्यादा देर अगर आप ठंडा होने देंगे या फ्रिज में रखेंगे तो ये बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाता है, तो उतना आपको फ्रिज में नहीं रखना है इसको। पंद्रह से बीस मिनट ऐसे फ़ैन की हेल्प से आप फ़ैन के नीचे रख सकते हैं ठंडा होने के लिए। उसके बाद इसको पीसेस में हम कट करेंगे।
दोस्तों आप देख सकते
सकते हैं ठंडी हो चुकी है, अब इसके पीसेस हम बना लेंगे। तो धीरे धीरे करके आपको कट कर लेने हैं। इस तरह से देखिए यहाँ पे हम कट कर रहे हैं। आपको धीरे धीरे करके कट करना है, बिल्कुल भी आपको जल्दबाजी नहीं करनी है और ज़्यादा भी ठंडा नहीं रखना है। बहुत ठंडा कर लेंगे तो ये काटने में थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। देखिए कैसे काट रहे हैं यहाँ पे, धीरे धीरे करके कट करना है।
दोस्तों आप देख
देख सकते हैं कट हो चुके हैं। अब हम इनको गार्निश कर लेंगे। आप ये देख सकते हैं यहाँ पे हमने पिस्ता के पीसेस लिए हैं, तो आप और साथ में बादाम के भी पीसेस लिए हैं, तो आपको इनके ऊपर गार्निश करने के लिए इस तरह से जैसे मम्मी लगा रहे हैं वैसे आपको करके पूरी जगह पे लगा देना।
दोस्तों आप।
आप देख सकते हैं कितना अच्छा सॉफ्ट पीस हमारा यहाँ पे बन के रेडी हुआ है। मम्मी इसको अभी तोड़ के दिखाएंगे, बहुत ही प्यारा बना ये, आप देख सकते हैं। तो वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।